Hello friends, welcome to my YouTube channel the Learning Cell. Friends, इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं संधि। संधि बोर्ड एग्जाम्स में हिंदी में ज़रूर पूछी जाती है और इसका एक आध क्वेश्चन ज़रूर आता है बोर्ड में, चाहे आप टेंथ में हो चाहे आप ट्वेल्थ में हो, आपको संधि से क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहला देखते हैं दीर्घ संधि। दीर्घ संधि में देखिए क्या होता है। मैंने सारे रूल्स लिखे हुए हैं, इससे अलग आपको कुछ नहीं मिलेगा। अब दीर्घ संधि में एक तरफ छोटा एक तरफ बड़ा अगर होगा, या दोनों तरफ छोटा होगा या दोनों तरफ बड़ा होगा, तो हमेशा बड़ा आ आएगा। आप देख लीजिए, छोटा हो या बड़ा हो, एक साइड में या दोनों साइड में, हमेशा बड़ा आएगा। उसी तरह छोटी ई में और बड़ी ई में रूल लगेगा। मैंने सारे लिखे नहीं यहाँ पे, तो या तो छोटी ई छोटी ई हो तो, तो भी बड़ी ई आएगा, अगर बड़ी ई बड़ी होता तो भी बड़ी ई आता, छोटी ई बड़ी ई होगा तो भी बड़ी ई आएगा। तो इतना आप ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल देखिए, मद प्लस अंध। तो मद अब यहाँ पे क्या है, छोटा है। जब कोई भी अक्षर खाली होता है उसे हम छोटा आ मानते हैं उसके साथ में। तो मद प्लस अंध, तो यहाँ पे छोटा आया, यहाँ पे छोटा आया, तो क्या होगा, बड़ा बन जाएगा, यानी दा में आ, बड़ा लग गया, मदांध। मद प्लस अंध मदांध। औषध प्लस आलय, अब यहाँ पे छोटा है क्योंकि खाली अक्षर है तो साथ में हम छोटा मानते हैं हमेशा, प्लस आलय, तो क्या हो गया, औषधालय, बड़ा लग गया। देखिए धा में बड़ा आ गया क्योंकि यहाँ पे बड़ा आता है, यहाँ पे छोटा आता। उसी तरह विद्या प्लस अध्ययनम, तो यहाँ पे बड़ा आ है और यहाँ पे छोटा आ है, तब भी बड़ा आ ही बनेगा, विद्याध्ययनम। ठीक है, अब देखिए बड़ा आ बड़ा आ दोनों तरफ आ रहा है, विद्या प्लस आतुर, तो भी बड़ा आ बनेगा, विद्यातुर। उसी तरह यहाँ पे देखिए छोटी ई छोटी ई बड़ी ई बनाएगी, रवि प्लस इंद्र, ये भी यहाँ पे छोटी ई है और यहाँ पे भी छोटी ई है, तो क्या बन गया, रविंद्र। उसी तरह अगर छोटी ई बड़ी हो या बड़ी ई बड़ी ई हो या बड़ी ई छोटी ई हो तो भी बड़ी ई ही बनेगी, इसका आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है बड़ा ऊ छोटा ऊ। सेम रूल यहाँ पे भी लगेगा, बड़ा ऊ छोटा ऊ हो, छोटा ऊ बड़ा ऊ हो, या बड़ा ऊ बड़ा ऊ हो, या छोटा ऊ छोटा ऊ हो, बड़ा ऊ ही आएगा। जैसे वधु यानी बड़ा ऊ आया यहाँ पे, प्लस उत्सव यहाँ पे छोटा ऊ आया, लेकिन जब मिलाएंगे तो हमेशा बड़ा ऊ बनेगा, वधूत्सव।
उसी तरह री प्लस री री बनाता है पितृ प्लस ऋणम, तो क्या बन गया? पितृणम। दीर्घ संधि में क्या छोटा आ या बड़ा आ साथ में आएंगे, या छोटी ई बड़ी ई साथ में आएंगे, या छोटा ऊ बड़ा ऊ साथ में आएंगे, या री री साथ में आएंगे। तो आ ई उ री ये आते हैं, तो ये कौन सा संधि हो जाएगा? दीर्घ संधि। नाउ गुण संधि। गुण संधि में क्या होगा? छोटा आ बड़ा आ होगा एक तरफ, और एक तरफ छोटी ई बड़ी ई होगा, यानी दोनों में से कोई एक, या एक तरफ छोटा बड़ा मिलेगा आपको, दूसरी तरफ छोटी बड़ी में से कोई एक मिलेगा। तो यहाँ पे जैसे देखिए छोटा आ है, यहाँ पे बड़ी ई है, ये मिलके हमेशा क्या बनाएंगे? ए। ए बनाएंगे हमेशा, याद रखिएगा। एक तरफ अगर छोटा बड़ा में से कोई है, दूसरी तरफ छोटी ई बड़ी ई में से कोई है, तो ये हमेशा बनाएंगे ए। जैसे नर प्लस ईश, तो ये क्या बन गया? नरेश। नरेश नहीं बना, नरेश बना। तो यहाँ पे क्या था? छोटा आ था, यहाँ पे बड़ी ई है, तो ये क्या बन गया? नरेश। यहाँ पे बड़ा आ और छोटी ई है, ये भी ए बनाएंगे। तो मैंने आपको क्लियर कर दिया, एक तरफ छोटा आ बड़ा आ में से कोई हो, दूसरी तरफ छोटी ई बड़ी ई में से कोई हो, तो हमेशा ए बनेगा। जैसे महा प्लस इंद्र, यहाँ पे बड़ा आ है, यहाँ पे छोटी ई है, तो क्या बनेगा? महेंद्र। अब इसको याद करने का मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं। तो आ एक तरफ होगा, एक तरफ ई होगा। अब इसको आप ऐसे कह सकते हैं, आइए गुड़ खाइए। तो आ ई, आ ई से क्या बना? ए, आ ई ए, गुड़ खाइए। तो ये आप सेंटेंस याद रखिएगा। तो आ ई से बन रहा है ए, और आगे क्या? गुड़ खाइए। तो आप इससे इसको याद कर सकते हैं। तो आ ई ए जहां पे आएगा वहां पे कौन संधि होगी? गुण संधि होगी। नेक्स्ट देखते हैं वृद्धि संधि। वृद्धि संधि में क्या होता है? एक तरफ छोटा आ बड़ा आ में से कोई है, दूसरी तरफ ए या ए में से कोई है, तो यहां पे क्या बन जाएगा? ए बनेगा। यानी एक तरफ छोटा आ या बड़ा आ में से कोई आएगा, दूसरी तरफ ए या ए में से कुछ आएगा, लेकिन बनेगा हमेशा क्या? ए। जैसे अस्य प्लस एव, अस्य प्लस एव, अस्यैव। तो यहाँ पे क्या था? छोटा आ था, खाली अक्षर है, तो खाली अक्षर को हमेशा हम छोटा आ साथ में मानते हैं। अस्य प्लस एव, अस्यैव। तो यहाँ पे ए था, यहाँ पे छोटा आ था, मिलके क्या बन गए? या में ए की मात्रा लग गई। उसी तरह बड़ा आ और ए आएगा तो भी ए बनेगा। तथा यहाँ पे था में बड़ा आ है प्लस एव, तो यहाँ पे क्या बन गया? ए की मात्रा लग गई, तथैव। उसी तरह छोटा आ प्लस ए तो भी ए बनेगा। मत, यहाँ पे छोटा आ है प्लस ऐक्यम, तो क्या बन गया? मतैक्यम, यानी ता में ए की मात्रा लगी, मतैक्यम। एक तरफ़, एक तो मैंने आपको बता दी आ, एक तरफ़ आ या छोटा आ या बड़ा आएगा, दूसरी तरफ़ ए या ए आएगा तो ए ही बनेगा। अब अगर छोटा, एक तरफ़ छोटा या बड़ा आ में से कोई आता है, दूसरी तरफ़ ओ या औ में से कुछ आता है तो हमेशा औ बनेगा। तो एक तरफ़ छोटा आएगा, दूसरी तरफ़ ओ आएगा तो औ बनेगा। एक तरफ़ बड़ा आएगा, दूसरी तरफ़ ओ आएगा तो भी औ बनेगा। तो कहने का मतलब है एक तरफ़ छोटा बड़ा में से आप कुछ भी लिख दीजिए, दूसरी तरफ़ ओ या औ में से आप कुछ भी लिख दीजिए तो हमेशा बनेगा औ। जैसे रत्न, यहाँ पे छोटा आ है, प्लस ओद, मिला के क्या बन गया? रत्नौद। महा प्लस ओद, बड़ा आ है और ओ है तो ये औ बन गया महोद। महा प्लस ओद, महोद। वन, छोटा आ है यहाँ पे, औषधम, औ है यहाँ पे, तब भी औ बनेगा वनौषधम। उसी तरह महा प्लस औदार है, बड़ा आ है और औ है तो ये क्या हो गया? महोदार। तो इसमें आप क्या ट्रिक लगा सकते हैं? आए, आओ आए, आओ, इससे आप आए, आओ से याद रखिए वृद्धि संधि है। जहाँ पे आए ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन मिले या आओ ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन मिले तो वहाँ पे वृद्धि संधि होगी। तो अब देखते हैं यण संधि। यण संधि का रूल है, अगर पहले ई आए, पहले ई आए, बाद में छोटा आ आए, तो ई का या आधा या, मतलब इसका ये हुआ कि जिस अक्षर पर छोटी ई लगी होगी उस अक्षर को हम आधा कर देंगे, और ये जो छोटा आ है ये किसमें लगा देंगे? या में लगा देंगे। जैसे छोटी ई ता में छोटी ई की पाई, तो इस ता को हम क्या कर देंगे? आधा कर देंगे। जैसे इति प्लस अत्र का क्या होगा? इत्यत्र, यानी छोटी ई तो पहले थी वो हमने लिख ली, ता पे छोटी ई की मात्रा लगी थी तो ता को हमने क्या कर दिया? आधा कर दिया। और ये जो यहाँ पे है आ, इसको हम लगा देंगे या में, तो या में आ को लगाएँगे तो या ही रहेगा, और फिर त्रा आ गया इत्यत्र। छोटी ई प्लस ए, तो वहाँ पे भी हम सेम ऊपर वाला रूल लगाएँगे, जिस पे छोटी ई लगी है उसको आधा कर देंगे, और ये जो ए है ये या में लगा देंगे। प्रति प्लस एकम, तो प्रत्येकम, या में ये जो ए था ये या में लग गया, और प्रति यानी ता में छोटी थी वो ता आधा हो गया, प्रत्येकम। बड़ी ई के साथ छोटा हुआ आएगा तो भी सेम रूल लगाएँगे। सुधी प्लस उपास्य, तो बड़ी ई लगी है उसको आधा कर देंगे। यहाँ पे सा में छोटा ऊ की मात्रा थी वो ऐसे ही लगा दी हमने, जिसमें बड़ी ई लगी है उसको आधा कर दिया, और जो छोटा ऊ है ये हमने या में लगा दिया, शुद्धियोपास्य।
छोटी ई के साथ बड़ा आएगा तो भी सेम रूल लगेगा। इति प्लस आदि, तो ई ऐसे लिख लेंगे, जिसमें छोटी ई लगी है उसको आधा कर देंगे, यानी आधा ता, और ये जो बड़ा आ है ये या में लग जाएगा, इत्यादि। उसी तरह छोटी ई और छोटा उ आएगा तो भी सेम रूल लगेगा। प्रति प्लस उत्तरम, तो प्र ता का आधा किया, ये उ है हमने या में लगाया और बाकी ऐसे लिख लिया, तो प्रति प्लस उत्तरम प्रत्युत्तरम। अगर छोटा ऊ के बाद छोटा आ आता है तो क्या करेंगे, जिस जिस अक्षर में छोटा ऊ लगा है उसे आधा कर देंगे और उसके बाद जो भी अक्षर है, यानी ये छोटा आ बाद वाला, जिस अक्षर पे छोटा ऊ लगा है उसको आधा कर देंगे और उसके बाद में जो लिखा है यानी यहाँ पे, वो हम लगा देंगे वा में। ऊपर क्या कर रहे थे, या में लगा रहे थे, यहाँ पे क्या करेंगे, वा में लगाएंगे। मनु प्लस अंतर, तो क्या किया, माँ ऐसे लिखा ना, जिसमें छोटा ऊ लगा था उसको आधा कर दिया, छोटा आ को लगाएंगे वा में, तो वा में छोटा आ को लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसे ही रहेगा, और बाकी आधा ना तारा ऐसे लिख लिया। तो मनु प्लस अंतर मनवंतर। छोटा ऊ के बाद बड़ा आएगा तो भी सेम रूल, जिसमें छोटा ऊ लगा उसको आधा करिए और उसके बाद वा में ये जो बाद में आ रहा है उसको लगाइए। गुरु प्लस आदेश, तो क्या किया हमने, गु को ऐसे लिखा, रू, अब रा को क्या करेंगे, आधा करेंगे क्योंकि रा में ऊ लगा है तो इसको आधा कर दिया, रा ऊपर चला गया आधा होके। और जो बड़ा है ये किसमें लगाएंगे, वा में लगाएंगे, ऊपर या में लगा रहे थे उसमें, यहाँ पे वा में लगाएंगे, और फिर बाकी देश, गुरुवादेश। छोटा ऊ के बाद ए आएगा तो भी सेम रूल लगाएंगे, जिसमें ऊ लगा है उसको आधा करेंगे और जो बाद में आ रहा है यानी ए, ये किसमें लगा दें, वा में लगा दें। तो अनु प्लस एषणम, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, छोटा आ को ऐसे लिखा, जिसमें ऊ लगा उसको आधा किया, अब इस ए को किसमें लगा देंगे, वा में, तो वे अनु अन्वे और बाद का षणम ऐसे आ गया, तो हो गया अन्वेषणम। अनु प्लस एषणम का क्या हो गया, अन्वेषणम। अगला देखते हैं, अगर री और आ, बड़ा आ रहा है तो री का क्या हो जाएगा, आधा रा हो जाएगा, जैसे मात्र प्लस आज्ञा मात्राज्ञा। री के बाद अंग आ रहा है तो भी री का क्या हो जाएगा, आधा रा हो जाएगा, मात्र प्लस अंश मात्र अंश। वैसे री के बाद आ आ रहा है तो री का आधा ला हो जाएगा, री प्लस आकृति लाकृति हो जाएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.